ओम नमः शिवाय। आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है shiv rahasya में, द सीक्रेट ऑफ shiva. आज हम सब सुख और समृद्धि अपने जीवन में चाहते हैं और चाहते हैं हमारी हर मनोकामना पूरी हो। और जैसे ही mahashivratri का पर्व आता है, हम भोलेनाथ को खुश करने में लग जाते हैं। कहीं हम जागरण करते हैं, कहीं पूजा करते हैं, अर्चना करते हैं। तो चलिए इसी के रहस्य को आज हम समझते हैं और हमारे साथ है BK Rajiv भाई जी, जो कि एक स्कॉलर और रिसर्चर है और भारतीय शास्त्रों को इन्होंने बहुत डीप स्टडी किया है। आपका एक बार फिर से स्वागत है। omshanti भाई साहब।
omshanti.
भाई साहब, हम अ, बहुत सारी चीज़ों पे डिस्कस कर चुके हैं अभी। अ, एक और जो जब हम शिवलिंग की बात करते हैं और mahashivratri की बात करते हैं तो सबसे मेन चीज़ जो आती है वो आती है अ, पूजा अर्चना। और उसके लिए एक बहुत बड़ी विधि है, जैसे व्रत रखा जाता है, उसके बाद बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम शिवलिंग पे चढ़ाते हैं। तो सबसे पहले तो मैं यही जानना चाहूँगी कि शिवलिंग क्या है, हम उसमें शिवलिंग की पूजा क्यों करते हैं?
बहुत ही बढ़िया आपका प्रश्न है। अक्सर करके जब हम शिव की आराधना की बात करते हैं तो शिवलिंग के बारे में बहुत सारे मिसकंसेप्शंस भी हैं। तो वास्तव में शिवलिंग शब्द जो है, शिव और लिंग, लिंग का अर्थ होता है चिन्ह होता है, लेकिन आगे चलकर लोगों ने जैसे जैसे समय बीता गया तो लोगों ने इसको अश्लील अर्थ के साथ भी जोड़ दिया। वरना देखिए आज भी लोग साउथ india में लोग क्या करते हैं कि नाम जब रखते हैं तो नाम रामलिंगम रखते हैं, सोचने वाली बात।
हम्म। जी, जी।
तो जो लिंग शब्द है संस्कृत में, इसका मतलब होता है चिन्ह।
हम्म।
भारत में हमारे जो षड दर्शन हैं, सांख्य दर्शन है और भी जो सारे षड दर्शन हैं, उन दर्शनों में भी लिंग शब्द का प्रयोग चिन्ह के लिए हुआ है।
हम्म। जी।
इतना ही नहीं, कई पुराणों में भी ऐसे माना गया है कि लिंग शब्द जो है ल और ग, तो ल का मतलब होता है लय अर्थात विनाश, और ग का मतलब होता है गमन अर्थात प्रोग्रेस, क्रिएशन।
हम्म। हाँ। अच्छा। अच्छा। ओके।
तो परमात्मा शिव जिस समय स्थापना और विनाश का कर्तव्य करने का समय आता है, उस समय वो शिवलिंग का रूप धारण करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस प्रकार देखा जाए तो शिवलिंग वास्तव में शिव चिन्ह या शिव की निशानी है, उसका प्रतीक है।
ओह। हम्म, वेरी नाइस। ये तो हमें पता ही नहीं था, लेकिन क्योंकि हम तो यही सोचते थे कि शिवलिंग का जो अ, अर्थ है वो कुछ और ही है और इसलिए हम शिवलिंग के ऊपर बहुत सारी चीज़ें चढ़ाते हैं। अ, अब अगर विधि की मैं बात करूँ तो विधि की जब हम बात करते हैं तो हम शिवलिंग अम, सोचते हैं कि शिवलिंग की पूजा कर रहे हैं तो हम भोलेनाथ की पूजा कर रहे हैं, लेकिन हमने जाना कि शंकर भगवान अलग है और अ, शिव भगवान अलग है।
जी। शंकर, हाँ, शंकर एक देवता हैं और शिव एक भगवान है, हमने देखा।
जी, शंकर जी एक देवता हैं और शिव जो है वो भगवान है।
हाँ,
तो जब हम इनकी आराधना करते हैं तो हम बहुत सारी चीज़ें चढ़ाते हैं, जैसे बेलपत्र चढ़ाते हैं। तो इनकी मैं आप इसके पीछे का रहस्य जानना चाहूँगी कि ये हम क्यों चढ़ाते हैं फिर?
बिल्कुल, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है।
तो देखा जाए तो ये जो हम बेलपत्र चढ़ाते हैं, तो बेलपत्र में कितने पत्ते होते हैं?
हम्म।
तीन पत्ते होते हैं।
तीन पत्ते होते हैं।
तो मैंने बताया था पहले ही कि जहाँ पे तीन चीज़ें आ जाती हैं, चाहे त्रिपुंड चाहे तीन पत्ते, तो वो तीन पत्ते जो हैं परमात्मा के स्थापना, विनाश और पालना, ये जो तीनों कर्तव्य हैं उनके कहीं ना कहीं परिचायक हैं।
हम्म। हम्म।
और भगवान को हम इंग्लिश में गॉड भी कहते हैं। एक दूसरा अर्थ निकाला जाए तो G for generator, O for operator and D for destructor.
जी। Destruct.
तो इनके तीन कर्तव्यों का कहीं ना कहीं बेलपत्र उसका परिचायक है। इसीलिए जब शिवरात्रि आती है तो लोग शिव जी पर बेलपत्र चढ़ाते हैं।
अच्छा, पर अब हमने ऐसा सुना था कि बेलपत्र चढ़ाया जाता है क्योंकि bholenath को बेलपत्र बहुत पसंद है।
लोगों ने बाद में जाके पुरानी कहानियों के साथ जो है इसको जोड़ा है कहीं ना कहीं।
जी। जी, जी।
जैसे आपने शिकारी की कथा सुनी होगी, तो सारी कहानियाँ बाद में धीरे धीरे जो है जुड़ती गई।
जी। इसके साथ अक का फूल भी चढ़ाया जाता है और बेल का फूल जो हम बोलते हैं, फल, वो भी चढ़ाया जाता है।
बेल का फल, बिल्कुल सही कह हम्म। इसके आध्यात्मिक रहस्य की अगर आप बात पूछें, जैसे आप बता रही थी कि अक, हमारे जितने भी देवी देवता हैं सब पर हम पुष्प चढ़ाते हैं, बट हमारे शिव जी ही ऐसे हैं जिस पे लोग अक धतूरा चढ़ाते हैं।
फूल चढ़ाते हैं। हम्म। हम्म।
सोचने वाली बात है, धतूरा के फूल में कोई खुशबू नहीं होती है और अक कितना जो है कांटों से भरपूर रहता है और लोग अक जो है एक बहुत बड़ा विष भी है।
जी।
लोग अगर उसके बीज भी अगर खा लें तो जो है इसका कितना बहुत ही नेगेटिव इम्पैक्ट आता है, लोग अपने प्राण से हाथ धो बैठते हैं।
हम्म। जी।
तो इतनी नेगेटिव चीज़ को शिव जी के ऊपर चढ़ाना या किसका सूचक हो सकता है?
जी।
या कांटे चढ़ाना, लोग कांटे भी चढ़ाते हैं, जबकि अन्य सभी देवी देवताओं पे पुष्प, ये बहुत ही बड़ा चिंतन का विषय है।
हम्म। जी। जी।
तो देखा जाए तो वास्तव में ये इस बात का परिचायक है कि कलयुग अंत में जब आत्माएं
हम्म।
गुणों से रहित होकर काम, क्रोध, लोभ, मोह की कांटों की तरह दुख देने वाले बन जाते हैं, तो ऐसे अवगुण से अवगुण से युक्त आत्माओं को जो विषैले बन गए हैं, जो कांटों की तरह जैसे कि दूसरों को दुख दे रहे हैं, दुनिया को कांटों का जंगल भी कहा गया है, ऐसे परिस्थिति में परमात्मा शिव ऐसे कटीले या कांटेदार पुष्प को या फल को जो है पुष्प की तरह बनाते हैं, देवताओं के रूप में कन्वर्ट करते हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो कांटे को भी फूल बनाना ये किसी देवता का काम नहीं हो सकता, वो साक्षात परमपिता परमात्मा का ही कार्य हो सकता है।
हम्म। मतलब आपके कहने का ये मतलब है कि जो हमारे अवगुण हैं, जो अ, हमारा नेचर है, जो लोगों को खराब कर रहा है, जो
जी, जो कांटे की तरह, यस, दुख दुख देने का कहीं ना कहीं कारण बन जाता है हमारे बोल, हमारी थिंकिंग, हमारे विचार, हमारी भावनाएं।
राइट। राइट।
तो ऐसे नुकीले और कांटीले चीज़ों को भी शिव जो है पुष्प में परिवर्तन कर देते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसी की यादगार स्वरूप में कि अगर हम अपने विकारों को शिव पे अगर समर्पित करते हैं, शिव उन्हें सुगंधित कर देते हैं।
हम्म। हम्म। तो ये तो हमारे विकारों को समर्पित करना चाहिए, हमारे जो बुरा नेचर है उसको समर्पित करना चाहिए, लेकिन हम जो हैं कहीं ना कहीं वो बाहरी रूप में ही अ, फंस जाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल फंस जाते हैं, बिल्कुल। और आप साथ में भी आपको याद होगा कि अगर आप कई बार क्या होता है कि नॉर्थ india में अक्सर करके देखा जाता है, बहुत सारी जगहों पर जो है शिव जी पे केवल यही नहीं चढ़ाए जाते हैं, बेल फल भी चढ़ाए जाते हैं।
हम्म। हम्म। जी, जी, जी।
बेल फल जो होता है उसका जो बाहरी आवरण जो होता है, उसका शेल होता है काफ़ी कठोर होता है, नर कंकाल की तरह होता है, नरमुंड की तरह होता है देखा जाए, काफ़ी विशाल फल भी होता है और उसका जो अंदर वाला जो पार्ट होता है बहुत सॉफ्ट रहता है।
हम्म। सॉफ्ट होता है।
और बेल फल भी देखा जाए तो कहीं ना कहीं अंडाकार आत्मा का ही की तरह भी होता है, प्रतीक है, या नरमुंड की तरह होता है।
प्रतीक है। हम्म।
तो बेल फल इस बात का भी सूचक है कि हम आत्माएं जब परमात्मा शिव इस धरती पर अवतरित होती हैं तो हम आत्माएं अगर शिव पर बलि चढ़ती हैं, है ना, अब सिर फल, अपना सिर फल अर्थात सिर को ही समर्पित करती हैं, अर्थात अपने अंदर के जो भी देह अभिमान है उसको अगर हम समर्पित करती हैं तो हम क्या हो जाती हैं, पावन और पवित्र बन जाती हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो बेल फल भी कहीं ना कहीं उस समर्पणता का और प्रतीक है।
ओके।
और जो आत्मा समर्पित हो जाती है तो जैसे बेल फल गुणकारी होता है, हम भी उसकी तरह गुणवान बन जाती हैं।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो बेल फल या बेलपत्र जितने भी जो शिव के ऊपर चढ़ाने वाले जो हम चीज़ें यूज़ करते हैं, सारी की सारी चीज़ें कहीं ना कहीं किसी न किसी गुण या अलंकारों से सुशोभित हैं। क्यों शिव इतने यूनिक हैं? उनकी सामग्री से लेके सारी की सारी चीज़ें बड़े ही विशिष्ट हैं, बड़े ही यूनिक हैं, जो किसी अन्य देवी देवताओं के साथ प्रयोग में नहीं लाई जाती।
हम्म। राइट। बिल्कुल राइट। एक और चीज़ मैं देखती हूँ, रुद्राक्ष का बहुत महत्व है। जब जब भी शिव जी की बात होती है तो रुद्राक्ष जो है उसका महत्व भी साथ में आता है। हम माला का जाप भी करते हैं ओम नमः शिवाय रुद्राक्ष के साथ। इसके पीछे का क्या रहस्य है?
और आपने ये भी देखा होगा कि आजकल बहुत सारे एडवर्टीजमेंट भी आते हैं रुद्राक्ष को लेके, एक मुखी रुद्राक्ष, पंचमुखी रुद्राक्ष, बिल्कुल सही।
हम्म। एक मुखी, दो मुखी, पंचमुखी, <laughs> नौ मुखी।
तो देखा जाए तो रुद्राक्ष का एक फल बहुत ही यूनिक है और ये संस्कृत शब्द से बना है, रुद्र और अक्ष।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो संस्कृत में रुद्र का मतलब शिव होता है और अक्ष का मतलब नेत्र या आँख होता है।
हम्म।
तो वास्तव में देखा जाए तो रुद्राक्ष अर्थात शिव के नेत्र या शिव की आँख।
हम्म। ओके।
और रुद्राक्ष का जो बीज होता है वो मरता नहीं है, वो अविनाशी जैसा होता है।
हम्म। ओके।
ये रुद्राक्ष कहीं ना कहीं उन अविनाशी आत्माओं का सूचक है
हम्म।
जिन्होंने अपनी पूरी की पूरी भावनाएं शिव पर उड़ेल दी और जब शिव अपना कार्य कर रहे थे नई दुनिया की स्थापना में, उस कार्य में सहयोगी बनकर अपने आप को पूर्णतः अर्पित कर दिया और उन्हीं की यादगार में जो है ये रुद्राक्ष है।
हम्म। हम्म।
तो क्यों ना हम भी इस प्रकार के कर्म करें कि हम शिव के नेत्रों की शोभा बन बने।
अच्छा। हम्म।
क्यों ना इस प्रकार का हम कर्म करें कि शिव हमारे नैनों में बस जाए और हम शिव के नैनों में बस जाए।
राइट। शिव के नैनों में बस जाए, वाओ, वेरी नाइस।
इसलिए कई कथाएं भी हैं कि कई ऐसे भी मानते हैं कि रुद्राक्ष में कि भाई शिव के जो है नेत्र से अश्रुधारा निकली, उससे जो है रुद्राक्ष बना।
अश्रुधर, हम्म, रुद्राक्ष बना।
तो वास्तव में रुद्राक्ष उन आत्माओं का प्रतीक है जो अविनाशी हैं और जो शिव के नैनों में बसी हुई हैं, जिन्होंने शिव को अपने नैनों में बसा लिया है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो रुद्राक्ष जो है कहीं ना कहीं उस बात का प्रतीक है और इसीलिए उन आत्माओं की यादगार में जो हमारे यहाँ भारतीय परंपरा में माला जो बनाई जाती है, आठ की बनाई जाती है, 108 की बनाई जाती है, 16,108 की भी बनाई जाती है।
हम्म। 108 की बनाई जाती है। जी।
तो उन आत्माओं ने परमात्मा के कार्य में कहीं ना कहीं सहयोग दिया था, उस कर्तव्य के यादगार में लोग आज भी उसको सिमरन करते हैं और माला को सिमरनी भी कहा जाता है।
अच्छा, वो। जी। हम्म, हम्म, हम्म। सिमरन का बहुत बड़ा महत्व है।
यस, तो ये चीज़ें इंस्पायर करती है, क्यों ना हम रुद्राक्ष की तरह सोचिए, शिव की एक छोटी से छोटी चीज़ कितनी इंस्पायर कर रही है, क्यों ना उसकी तरह जो है हम भी ऐसे योग्य बने, उनके कार्य में सहयोगी बने कि हम भी उनके नयनों में बस जाएं।
हम्म। हम्म। राइट। जी।
तो रुद्राक्ष अर्थात शिव के नेत्र, इस, इस आधार पर जो है कहीं ना कहीं अलंकार जो है अलाइन होता है।
जी। शिव के नेत्र। राइट। इसके साथ एक और चीज़ देखी जाती है कि नंदी जो है वो भी शिव के साथ अ, देखा जाता है और जहाँ पर भी शिव मंदिर है वहाँ पर नंदी अ, ज़रूर देखा जाता है और द्वार पर ही देखे जाते हैं।
हम्म।
तो नंदी जी का क्या अ, इम्पोर्टेंस है?
पर साथ में आप ये भी आपको ध्यान रहे कि सिर्फ नंदी नहीं, नंदी के साथ कछुआ भी होता है और दोनों का डायरेक्शन शिवलिंग की तरफ।
जी। शिवलिंग की तरफ होता है, राइट।
ये सारी चीज़ें क्यों बताई गई, इसके कुछ ना कुछ गूढ़ आध्यात्मिक रहस्य हैं।
जी।
तो अगर हम नंदी की बात करें तो सोचने का विषय है कि निराकार परमपिता परमात्मा शिव जो परम धाम में रहते हैं, सूर्य चंद्रमा से दूर रहते हैं, भला एक बैल या नंदी की सवारी कैसे करेंगे?
हम्म। हम्म। जी।
तो नंदी की सवारी, नंदी वास्तव में एक पुरुष विशेष का प्रतीक है कि परमात्मा शिव निराकार हैं, लेकिन मानव का कल्याण करने अर्थ वह किसी एक पुरुष विशेष के तन का आधार लेते हैं और उसी पुरुष विशेष को भारतीय शास्त्रों में ब्रह्मा भी कहा गया है।
हम्म। हम्म। ओके।
क्योंकि अगर देखें हम शास्त्रों में तो कहीं ना कहीं आता ही है कि निराकार शिव कैसे ब्रह्मा को अपना माध्यम बनाते हैं।
ओके। हम्म। हम्म।
अगर ब्रह्मा की बात करें तो ब्रह्मा शब्द जो है संस्कृत बृह से बना है, जिसका मतलब होता है टू स्प्रेड, फैलना या विस्तार।
ओके।
तो प्रजापिता ब्रह्मा परमात्मा शिव के इस ज्ञान का विस्तार लोक कल्याण अर्थ करते हैं और इसीलिए उनको प्रजापति या प्रजापिता भी कहा गया है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
तो वास्तव में हाँ कहते हैं, पर पशुपतिनाथ में वास्तव में पशु का मतलब एनिमल नहीं होता है जो हम कई बार समझते हैं।
पशुपतिनाथ भी बोलते हैं उनको, हाँ। ओके। हाँ, हाँ।
पशु का मतलब पाश, अर्थात आत्माएं जो अज्ञान रूपी पाश में बंधी रहती है, परमात्मा शिव इसको पाश अर्थात बंधनों से मुक्त करते हैं, इसलिए पशुपतिनाथ भी है।
ओके। ओके।
वरना कई लोग क्या समझते हैं, क्योंकि भारत में ना शैव संप्रदाय है जो पशुपति का एक अलग अर्थ बताता है, यह हमें ध्यान रखना होगा।
जी। हम्म, हम्म।
लेकिन अगर हम नंदी की बात करें, नंदी से अगर हम जुड़ें तो नंदी की और भी बहुत सारी विशेषताएं होती हैं।
हम्म।
एक तो नंदी मतलब किसी पुरुष विशेष की सवारी, और दूसरी बात यह है कि नंदी का जो रंग होता है ना, वो कौन से रंग का होता है?
हम्म। जी। हम्म।
श्वेत। और प्रजापिता ब्रह्मा को भी श्वेत वस्त्र दिखाए जाते हैं।
श्वेत होता है। जी।
ये तो ये सादगी का प्रतीक है।
ओके।
और कई धर्मों में नंदी को वृषभ भी कहा जाता है। तो तो वृषभ जो है कई धर्मों में धर्म का प्रतीक है।
हाँ, वृषभ, वृषभ राशि। हम्म। हम्म।
परमात्मा शिव को बताते हैं कि कल्प अंत में एक धर्म की स्थापना करने के लिए, पुनर्स्थापना करने के लिए किसी पुरुष विशेष का आधार लेते हैं जो बहुत ही साधारण तन रहता है, उसकी सवारी करते हैं और इसीलिए उसकी यादगार में नंदी को कहीं ना कहीं जो है शिव की सवारी के साथ जोड़ा गया।
हम्म। जी।
और इतना ही नहीं, जो जैसे हम बता रहे थे कि नंदी का मुख जो है किसकी तरफ रहता है?
जी, जी, जी।
शिव।
शिवलिंग की तरफ। हम्म।
अर्थात जिस सवारी का भगवान निर्वाह करते हैं, जिस सवारी को अपना माध्यम बनाते हैं, उसका बुद्धि योग हमेशा शिव के साथ ही शिव के साथ ही लगा रहता है।
भगवान के साथ जुड़ा रहता है। ओके। हम्म।
तो नंदी से तो हम ये सीख लें कि नंदी ने क्या कर्म किए हैं, है ना। नंदी को भी ब्रह्मा भी कहा गया है कहीं ना कहीं, या भागीरथ के कथा के साथ भी जोड़ा गया है, जिन्होंने गंगा को जो है स्वर्ग से धरती पर लाने के लिए तपस्या की और जिनके बताते हैं जिनके तप के बल से जो अज्ञान निद्रा में सोए हुए श्रापित उनके पुत्र जो है तर गए।
हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म। धरती पर जी। हम्म।
तो नंदी कहीं ना कहीं हमें इस बात के लिए इंस्पायर करता है पात्रता की।
हम्म।
क्या हम भी ऐसे कुछ कर्म करें कि हम भी शिव का वाहन बन सकें?
हम्म। जी। हम्म।
क्या उन्होंने ऐसे श्रेष्ठ कर्म किए थे?
हम्म।
और कैसा आज भी नंदी का यादगार कहीं ना कहीं किसकी तरफ है? शिव की तरफ उसका मुख हमेशा है।
हम्म। शिव की तरफ है।
शिव के साथ नंदी को जोड़ दिया गया। तो क्या हम भी अपने जीवन में ऐसे श्रेष्ठ कर्म करें कि कहीं ना कहीं हम शिव के करीब आ सकें?
हम्म, जी। हम्म।
लेकिन जैसे अभी आपने कछुए को देखा, तो कई लोग समझते हैं कछुए का क्या महत्व है।
हम्म। हम्म।
तो वास्तव में देखा जाए कछुए का भी बहुत आध्यात्मिक रहस्य है। कछुआ जो है वह बताते हैं कि शास्त्रों में कि विष्णु को जो है कई बार कश्यप अवतार के साथ जोड़ा जाता है।
हम्म। जी।
तो अगर कछुआ जो है विष्णु का प्रतीक है, नंदी ब्रह्मा का प्रतीक है, अर्थात परमात्मा शिव, ब्रह्मा और विष्णु दोनों के कहीं ना कहीं क्या है, आराध्य हैं, उनके रचयिता हैं।
हम्म। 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 हम्म।
ये इस बात को भी इंगित करता है।
कि ये उनके भी पिता हैं।
हाँ, उनके भी पिता हैं, सर्वश्रेष्ठ हैं।
हम्म।
और इतना ही नहीं, अगर देखा जाए कछुए की भी कुछ गुणवत्ता होती है।
जी। जी।
कछुए का जो बाहरी शेल रहता है बहुत ही कठोर रहता है, तो वो बाहरी कवच जो है कहीं ना कहीं मन की शक्ति का प्रतीक है।
हम्म। हम्म।
और कछुए की धीमी चाल किस गुण को दर्शाता है?
हम्म।
धैर्यता को। आपने बचपन में वो कहानी सुनी होगी कछुए और खरगोश की, तो ये धैर्यता का प्रतीक है।
खरगोश की। जी।
और कछुए का एक और विशेष गुण होता है कि कछुआ जो है जब कर्म करता है तो अपने कर्म इंद्रियों को फैला लेता है, जब कर्म नहीं करना रहता है तो सिकोड़ लेता है।
हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं वो प्रतिहार अपने कर्मेंद्रियों को समेट करके, अपने मन बुद्धि को समेट करके उस एकाग्रता के साथ शिव का ध्यान कर रहा है, उसका भी परिचायक है।
सिकोड़ ले। हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस प्रकार नंदी हो चाहे कछुआ हो, जो भी शिव मंदिरों में साधन है वो उस कहीं ना कहीं उस अलंकारिक अर्थ से सुशोभित है।
हम्म। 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 rajiv भाई, आपने कितने सुंदर तरीके से एक-एक चीज़ को समझाया है और अभी तक हम जो करते आ रहे थे, हम सिर्फ भगवान को खुश करने के लिए शिवलिंग पर चीज़ें चढ़ा रहे थे, डिफरेंट डिफरेंट, लेकिन हाँ।
और स्थूलता चीज़ें बहुत ज़्यादा है। मैं तो यहाँ तक कहूँगा लोग देखिए उपवास भी करते हैं, उपवास के भी अर्थ हैं।
जी।
उप मतलब होता है निकट, वास मतलब निवास करना।
हम्म। जी।
तो अपनी बुद्धि का निवास शिव के साथ रखना, अर्थात शिव का स्मरण करना, यही सच्चा उपवास है।
हम्म। जी।
और व्रत तो दुनिया में लोग बहुत सारे करते हैं, शिव तो कामारी हैं, काम का भी दहन करने वाले हैं।
हम्म। हम्म।
तो ब्रह्मचर्य का व्रत करना ये भी एक अपने आप में बहुत ही आध्यात्मिक बल प्रदान करता है।
हम्म।
तो व्रत हो, उपवास हो, चाहे शिवरात्रि की बात हो, शिवरात्रि कोई बारह घंटे की रात नहीं, लेकिन अंधकार में रात्रि का प्रतीक है कि जब परमात्मा शिव अवतरित होकर आत्माओं का कल्याण करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो शिव मंदिर की हर एक चीज़, यहाँ तक कि अगर शिव के मंदिरों में आपने देखा होगा लोग है ना घंट भी रखते हैं, तो उसका मतलब सभी जानते हैं कि कहीं ना कहीं वो जागरण का प्रतीक है।
जी। हम्म। घंटा बजाते हैं। हम्म।
लेकिन जागरण नहीं, साथ साथ घंटे की जब ध्वनि आती है तो वो बाहरी बाहरी आवाज़ को बंद कर देती है और अंदर की आवाज़ अनहद नाद की तरफ कहीं ना कहीं उस असीम शांति की तरफ की तरफ कहीं ना कहीं वो इंस्पायर करती है।
हम्म। हम्म। जी, जी।
तो एक एक छोटी चीज़ जो शिव मंदिर के साथ या शिव के साथ जुड़ी है, बहुत गूढ़ रहस्यों के साथ जुड़ी हुई है।
हम्म। तो rajiv भाई, आपने बहुत अच्छे तरीके से एक-एक चीज़ का जो इम्पोर्टेंस है वो बताया कि हम आज तक तो शिवलिंग के ऊपर बहुत सारी चीज़ें चढ़ा रहे थे, विधि पूर्वक कर रहे थे और हम ये भी सोच रहे थे कि हमारी सारी मनोकामना भी पूरी हो।
एकदम छोटी से छोटी चीज़, वही कह रहे हैं, एकदम छोटी से छोटी चीज़ का कितना अर्थ है, सोचने वाली बात है।
हम्म, हम्म। और उस अर्थ के साथ जब हम वो पूजा अर्चना करें और जहां आपने व्रत की भी बात करी, अगर उसको भी हम ब्रह्मचर्य के व्रत के साथ अगर वो पालना करते हुए ये सब करें तो
और व्रत की तो आप बात कही नहीं, लेकिन यहाँ तक कलश जो शिवलिंग पे चढ़ाया जाता है उसके अंदर जो बहने वाली एक एक बूंद, वो भी कहीं ना कहीं उस ज्ञान कलश और उनके साथ अनवरत योग का कहीं ना कहीं सूचक है।
जी। जी, जी।
एक एक छोटे से छोटा चिन्ह जो है कहीं ना कहीं उनके महत्व को उजागर कर देता है।
जी। जी, आज की पूरी चर्चा के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद rajiv भाई। omshanti.
omshanti.
तो आज हमने शिवलिंग की पूजा के पीछे के रहस्य को समझा, कैसे हम छोटी-छोटी चीज़ों के जब अर्थ को समझ लेते हैं तो हमारी साधना जो है वो और स्ट्रांग हो जाती है। ऐसे ही बहुत सारे रहस्य जो shivji के साथ जुड़े हुए हैं हम आपके लिए अगली कड़ी में लेकर आएंगे। omshanti.